दोस्तो एक भर फीर से स्वागत करती हूँ आप सबका रेट इन्फो भी इसमें दोस्तो आज हम बात करने वाले हैं दिलिसाराय रोहिला राजकोट वीकली एक्सप्रिस ट्रेन के भारे में लेकिन उससे पहले अगर आपने इस चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज सब्सक्राइब करना ना भूले और बेल आइकन बटन से पे क्लिक जुरूर करें और अगर आप चाते हैं कि मैं आपकी कोई पसंद की वीडियो बनाओ तो मुझे कमेंट सेक्शन में लिखके जुरूर बताएं दोस्तों यह ट्रेन दिलिसाराय रोहिला से राजकोट चंक्शन तक चलती है इस ट्रेन का नंबर है 19.580 यह ट्रेन 22 गंटे 5 मिनट में अपनी तूरी कवर करती है टोटल तूरी जो यह ट्रेन कवर करती है वो है 1107 किलोमेटर इस ट्रेन की आवरे स्पीड है 50 किलोमेटर परार और इसके तकरीबन 24 स्टेशन है यह train हफते में सिरफ एक ही दिन चलती है, शुक्रवार के दिन अब बात करते हैं इसके टिकेट किराए की, इसमें AC 2nd टायर, AC 3rd टायर, Slipper Class, Unreserved General Dibay अवेलेबल है AC 2nd टायर का किराया है, 1950 रुपई, AC 3rd टायर का किराया है, 340 रुपई, Slipper Class का किराया है, 495 रुपई, Unreserved General Dibay का किराया है, 273 रुपई यह updated किराया नहीं है दोस्तों, updated किराया जानने के लिए आप किसी भी railway की website पर जाकर एक बात चुरूर कन्फर्म कर लें अब पात करेंगे इसके टायम टेबल और स्टेशनों के बारे में, यह ट्रेन दिली सराय रोहिला से, हर शुक्रवार दोपहर के एक बचकर 20 मिनट पर 3 नमबर प्लाटफॉर्म से रवाना होती है, इसका आगला स्टेशन आता है दिली केंट, जहां पर यह दोपहर के एक ब बचकर 55 मिनट पर पहांचती है, और 2 मिनट के स्टॉप के लिए रुकती है, इसका अगला स्टेशन आता है रिवारी जंक्शन, जहां पर यह दोपहर के 2 बचकर 56 मिनट पर पहांचती है, और 2 मिनट के स्टॉप के लिए रुकती है, अगला इसका स्टेशन आता है खैर थल जहांपर ये दोपहर के 3 बचकर 35 मिनट पर पहांचती है और 1 मिनट के स्टॉप के लिए रुकती है इसका अगला स्टेशन आता है दोस्तों अलवर जंक्शन जहांपर ये दोपहर के 3 बचकर 54 मिनट पर पहांचती है और 3 मिनट के स्टॉप के लिए रुकती है इसका अगला स्टेशन आता है बांदी कोई जंक्शन जहां पर ये शाम के चार बचकर 38 मिनट पर पहांचती है और दो मिनट के स्टॉप के लिए रुकती है अगला इसका स्टेशन आता है दोसा जहां पर ये शाम के 5 बचकर 1 मिनट पर पहांचती है और 2 मिनट के स्टॉप के लिए रुकती है इसका अगला स्टेशन आता है जैपुर गांदी नगर जहांपर ये शाम के 5 बचकर 42 मिनट पर पहांचती है और 3 मिनट के स्टॉप के लिए रुकती है अगला इसका स्टेशन आता है जैपुर जंक्षन जहां पर ये शाम के 6 बचकर 15 मिनट पर पहांचती है और 15 मिनट के स्टॉप के लिए रुकती है इसका अगला स्टेशन आता है दोस्तो फुल एरा जंक्षन जहां पर यह शाम के साथ बचकर 15 मिनट पर पहांचती है और 2 मिनट के स्टॉप के लिए रुखती है अगला इसका स्टेशन आता है किशनगर जहां पर ये रात के 8 बचकर 28 मिनट पर पहांचती है और इसका यहां पर 2 मिनट का स्टॉप है अगला इसका स्टेशन आता है अजमेर जंक्षन जहां पर ये रात के 9 बचकर 25 मिनट पर पहांचती है और 25 मिनट के स्टॉप के लिए रुकती है अगला इसका स्टेशन आता है बेयावर जहां पर ये रात के 10 बचकर 33 मिनट पर पहंचती है और 2 मिनट के स्टॉप के लिए रुकती है इसके बाद ये अपने अगले स्टेशन मारवार जंक्शन पर पहुंचती है रात के 11 बच कर 56 मिनट पर और 3 मिनट के स्टॉप के लिए रुखती है अगला इसका स्टेशन आता है फलना जहां पर ये रात के 12 बच कर 48 मिनट पर पहुंचती है और दो मिनट के स्टॉप के लिए रूकती है इसके बाद यह अपने अगले स्टेशन बिंडवाडा पर पहुँचती है तो पहुचती है अगले इसकर स्टेशन आता है दोस्तो आबू रोड जहांपर यह रात के दो बज़कर पैंधिस मिनट पर पहुचती है और 10 मिनट के स्टॉप के लिए रुकती है इसके बाद ये अपने अगले स्टेशन पालनपूर जंक्शन पर पहुंचती है सुबे के 4 बच कर 6 मिनट पर और 2 मिनट के स्टॉप के लिए रुकती है अगले इसका स्टेशन आता है महसाना जंक्शन जहां पर ये सुबे के 5 बच कर 13 मिनट पर पहांचती है और 2 मिनट के स्टॉप के लिए रुकती है इसका अगला स्टेशन आता है विरमगम जंक्शन जहां पर ये सुबे के 7 बच कर 11 मिनट पर पहांचती है और 2 मिनट के स्टॉप के लिए रुकती है अगला इसका स्टेशन आता है सुरेंद्र नगर जंक्षन जहाँ पर ये सुबह के आठ बचकर दस मिनट पर पहांचती है और इसका यहाँ पर दस मिनट का स्टॉप है सेकिंड लास्ट इसका स्टेशन आता है दोस्तो वनका नेर जंक्षन जहाँ पर ये सुबह के 9 बचकर 36 मिनट पर पहांचती है और 2 मिनट के स्टॉप के लिए रुकती है इसके बाद ये अपने आखरी स्टेशन राजकोट जंक्षन पर पहांचती है सुबह के 11 बचकर 25 तो प्लीज इस वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें धन्यावाद दोस्तो झाले को जो लाई दोस्तों वाले करना पहांचती है और दोस्तों पर फूस्तों प्लीज वीडियो करना पर पहांचती है और ये जो संदुबह को लिए ग्यों प्लीज के अजिए।